गुड मॉर्निंग आज हम लोग ट्रांस से जुड़े हुए शब्दों को पढ़ेंगे। ट्रांस ट्रांस का मतलब होता है अक्रॉस मतलब आर पार, ठीक है? पहला शब्द है हमारा इनट्रांसिटिव इनका मतलब क्या होता है? इनका मतलब होता है नॉट और ट्रांस ट्रांस का मतलब अभी हम लोग पढ़ते हुए आए हैं। ट्रांस का मतलब अक्रॉस यानी कि आर पार। तो वैसा कोई भी चीज़ जो आर पार नहीं होता है, आर पार नहीं होता मतलब उसमें कर्म नहीं होगा, ऑब्जेक्ट नहीं होगा ना, तभी ना आर पार नहीं होगा। तो इंट्रांसिटिव का मतलब क्या हो गया? इंट्रांसिटिव का मतलब होता है जिसमें ऑब्जेक्ट का ज़रूरत नहीं होता या फिर ऑब्जेक्ट नहीं होता है, ठीक है। हैविंग और नीडिंग, नीडिंग नो ऑब्जेक्ट, उसी को बोलेंगे क्या? इंट्रांसिटिव। ये इंट्रांसिटिव और ट्रांजिटिव वर्ब होते हैं, ठीक है। वर्ब के प्रकार, इसको हिंदी में बोलते हैं आक्रमक, आक्रमक, ठीक है। इंट्रांसिटिव का मतलब हो गया आक्रमक, जिसमें कर्म नहीं होता, ऑब्जेक्ट नहीं होता। इसी का अगर एंटोनिम्स हो जाएगा, इन हटा दो सीधा, क्या होगा? ट्रांजिटिव। इसी का उल्टा हो जाएगा, विलोम हो जाएगा ट्रांजिटिव। आगे बढ़ते हैं, अगला शब्द है ट्रांसेंड। ट्रांस का मतलब क्या होता है? ट्रांस का मतलब होता है अक्रॉस, यानी कि आर पार, और सेंड का मतलब होता है S C E N D, send का मतलब होता है टू क्लाइंब, यानी कि ट्रांसेंड का मतलब क्या हो गया कि क्लाइंब करके किसी को पार कर जाना, मतलब क्या, किसी एक सीमा या लिमिट के परे हो जाना ना, उसी को बोलेंगे ट्रांसेंड, ठीक है। ट्रांसेंड का मतलब क्या हो जाएगा? To go beyond a limit, to go beyond a limit, किसी लिमिट के पार चले जाने का मतलब हो गया ट्रांसेंड, ठीक है। या फिर कह सकते हैं कोई भी चीज़ के अपने बेहतरी के लिए, कोई अपने इंपॉर्टेंट चीज़ के लिए किसी चीज़ में बेहतर करना, उससे बढ़ना, उसी को ही बोलेंगे क्या? ट्रांसेंड बोलेंगे, ठीक है। राइज अबव भी बोल सकते हैं, राइज अबव, ठीक है। तो ट्रांसेंड का सिनोनिम्स हम लोग एक्सीड के सेंस में बोल सकते हैं। एक्सीड का मतलब भी ट्रांसेंड हो गया। हिंदी में लिख देता हूँ कि किसी सीमा से परे होना, ट्रांसेंड का मतलब किसी सीमा से परे होना, सीमा से परे होना, उसी को बोलेंगे क्या? ट्रांसेंड। अगला शब्द है ट्रांसवर्स। ट्रांस का मतलब क्या होता है? ट्रांस का मतलब हो गया अक्रॉस, ठीक है। और वर्स का मतलब होता है टर्न, वर्स का मतलब होता है टर्न, मुड़ना। ट्रांसवर्स क्या होता है? जो आड़े तिरछा होता है, ठीक है। ट्रांसवर्स का मतलब होता है तिरछा, ठीक है, तिरछा या आड़ा, ठीक है, तिरछा या आड़ा बता रहा हूँ, तिरछा या फिर आड़ा। जो ये लाइन जो हो गया ना, ये लाइन, ये ऐसे, इसको क्या, इसको बोलेंगे ट्रांसवर्स। ये लाइन हो गया, क्या हो गया, इसको बोलेंगे ट्रांसवर्स। जैसे कि मान लो ज्योमेट्री पढ़े हो गए तो ये दोनों लाइन कहलाता था क्या, ये कहलाता था पैरेलल लाइंस, और ये जो तिरछा सा लाइन जो है उसको क्या बोलते हैं, ट्रांसवर्सल लाइन बोलते हैं। तो वही ट्रांसवर्स यानी कि तिरछा वाला जो लाइन है ना, उसी को बोलते हैं क्या, ट्रांसवर्स बोलते हैं, ठीक है। सिचुएटेड अक्रॉस, ठीक है, समझ गए इसको। अगला शब्द है ट्रांसफर।
ट्रांसफ़र, ट्रांसफ़र, ठीक है, तो ट्रांस का मतलब होता है अक्रॉस और फर का मतलब होता है टू कैरी, टू कैरी ढोना, आर पार ढोना। ट्रांसफ़र का मतलब क्या, आर पार ढोना, एक जगह से दूसरे जगह जाना या एक जगह से दूसरी जगह ढोना, उसी को बोलेंगे क्या, ट्रांसफ़र, ठीक है। ट्रांसफ़र का मतलब होता है टू मूव और carry from one place to another. सुने होंगे किसका, इसी का ट्रांसफ़र हो गया, उसका ट्रांसफ़र हो गया, मतलब क्या, यहाँ से वो अब दूसरा जगह जाएगा तो उसका क्या हुआ, ट्रांसफ़र हो गया ना, अक्रॉस कैरी करेगा वो एक जगह से दूसरी जगह, तो वही होगा ट्रांसफ़र, यानी कि स्थानांतरण, हिंदी में बोलेंगे इसका क्या हो जाएगा, स्थानांतरण, ठीक है। अगला शब्द है ट्रांसपोर्ट। ट्रांस का मतलब होता है, ट्रांस का मतलब होता है अक्रॉस, अक्रॉस। अपोर्ट का मतलब होता है, अगेन यहाँ पोर्ट का मतलब होता है ढोना, टू कैरी। तो यहाँ पर ट्रांसपोर्ट क्या होता है, किसी सामान को ढोना, किसी सामान को क्या होता है, पर्टिकुलरली सामान को एक जगह से दूसरी जगह ढोना, उसी को बोलेंगे ट्रांसपोर्ट। सुने हैं कि जो ट्रक्स हो गया, ट्रैक्टर हो गया, उसका इस्तेमाल क्या होता है, ट्रांसपोर्ट के लिए होता है ना। ट्रांसपोर्ट का मतलब सामान को ढोने के लिए होता है, ट्रांसपोर्ट का मतलब होता है एक तरह से सामान को ढोना, ठीक है। अ सिस्टम और vehicle, a system of carrying, carrying goods from one place to another, उसी को बोलेंगे क्या, ट्रांसपोर्ट बोलेंगे, ठीक है, ट्रांसपोर्ट बोलेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। आज का हमारा शब्द यहीं समाप्त होता है। अब हमारे पास शब्द नहीं है, आज के लिए शब्द नहीं है, हम लोग कल नए शब्दों के साथ उपस्थित होंगे। धन्यवाद।